आजकल राजस्थान में डेस्टिनेशन वेडिंग का मानो ट्रेंड सा चल गया है बीते कुछ सालों में राजस्थान को शादियों के लिए बहुत पसंद किया जा रहा है मशूर हस्तियां, बड़े बड़े फिल्म स्टार, पॉलिटीशियन से लेगर कॉर्पोरेट तक अधि बात करें तो पहले रियंका एंड निक, केटिना एंड विक्की, अभी रिसेंटली की बात करें तो कियारा एंड सिधार्त और मशूर फिल्म एक्ट्रेस या केंद्रिय मंत्री इस्मृति इरानी की बैटी शेनेले इरानी की शादी की डेस्टिनेशन भी राजस्थान में फिक्स की गई है आखिर सभी लोग राजस्थान को ही अपनी ड्रीम वेडिंग डेस्टिनेशन के लिए क्यों चुन रहे हैं क्यों इतने बड़े-बड़े सितारे राजस्थान की और अग्रिसर हो रहे हैं तो जानने के लिए बने रही है वीडियो के एंड तक दोस्तों आजकल हर इंसान चाहता है कि उसकी शादी बहुत धुमधाम से बड़े जोरो शोरो से एक रोयल वेडिंग हो और चाहना भी उनका लाजमी है क्योंकि जिन्दिगी में शादी एक बारी तो होती है राजस्तान शुरू से ही वीरो की भूमी रहा है और यहां का इतियास काफी गोरवशाली रहा है राजा महराजाओं के जमाने से ही यहां ऐसी कई हवेलिया और किले बने हुए है जो आजकल की न्यू जनरेशन के लिए अट्रेक्शन का एक पॉइंट बने हुए है राजस्तान के शाही होटल्स या फोर्ट्स की खूपसूर्थी और वहां की रोयल्टी ही वो बड़ा कारण बन जाता है जो लोगों को अपनी मंचा ही रोयल वेडिंग के लिए आकरशित कर रहा है रोयल प्लेसेस में जो रोयल्टी और सुईधा लोगों को दी जाती है वो मानो किसी राजा महराजा की शादी से कम नहीं होती है और काफी बजट फ्रेंडली भी होती है तो चलिए जानते हैं राजस्थान की ऐसी जगह हैं जहां आप अपनी ड्रीम वेडिंग को प्लान कर सकते हैं दोस्तों इसमें मैं पहली जगह उम्मेध भवन पेलेस को सजेस्ट करूँगा जहां निक और प्रियंका की शादी हुई थी दूसरी जगह है सुर्यगड या सोनार का किलाज जेसल मेर यहां कियारा और सिधार्थ दोनों शादी के बंधन में एक हुए हैं तीसरा सवाई माधुपूर के चोद का बरवाड़ा में सिक्स सेंसिस फोर्ट जहां केट्रिना और विक्की की शादी हुई थी बागी आप रामबाग पेलेस जैपूर, दो फोर्ट पोकरन जेसल मेर, अलीला फोर्ट बिशनगर्ड, दो लेक पेलेस उदैपूर और भी कई रोयल प्लेसेज हैं, जहां आप वेडिंग प्लान कर सकते हैं, अगर आप और ज़्यादा डेस्टिनेशन प्लेसेज और उनकी रेट्स के बारे में जानना चाते हैं, तो कमेंट करके जरूर बताएं